अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा बच्चों, ये इन्वेंट्री का टेस्ट है जी, उसकी Discussion स्टार्ट करते हैं जी। कहता है which of the following is included in the cost of purchases. जी बताएं बच्चों, ये तो वो लर्निंग ऑब्जेक्टिव टू है मेरा ख्याल है जी। फ्रेट कैरिज इन जो होता है वो चीज़ की कॉस्ट का पार्ट बनता है, सही है जी, चाहे वो इन्वेंट्री का चैप्टर हो, चाहे वो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट यानी डेप्रीसिएशन वाला चैप्टर हो जी। ये पढ़ लें, इसमें क्या कहता है, कहता है जी what effect, पहले रिक्वायरमेंट पढ़ते हैं बच्चों। Will any requirement required adjustment have on Saima's profit. कहता है जो एडजस्टमेंट होनी है ना, एडजस्टमेंट करने के बाद प्रॉफिट पे इंपैक्ट बताना है आपने जी। कहता है क्लोजिंग इन्वेंट्री है जी आ, किताबों के अंदर। कहता है she discover some item जिनकी कॉस्ट है क्लोजिंग इन्वेंट्री यानी स्टॉक छब्बीस सौ रुपये, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड। कहता है वो बिकेंगी टू डबल फाइव जीरो इतने की बिकेंगी, और कहता है उन पे खर्चा होगा सिक्सटी फाइव। तो बच्चों एन आर वी कैलकुलेट करें ना, एन आर वी कैसे आती है, एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस ये है, उसमें से लेस कर दें जी सेलिंग कॉस्ट जो है, सही है, ये जो आ, सेलिंग कॉस्ट है इसको माइनस कर देना इसमें से, तो जो जवाब आएगा बच्चों वो मेरा ख्याल है आएगा जी आ, टू डबल इस तरह समथिंग जो भी आएगा बहरहाल, वो अगर आप एडजस्टमेंट कर देंगे ना तो छब्बीस सौ कॉस्ट है, इस टाइम चीज़ कॉस्ट पे रिकॉर्डेड है, तो टू डबल फाइव जीरो में से आप माइनस करें जी सिक्सटी फाइव जी, तो आपके पास आएगा टू फोर एट फाइव। आपकी चीज़ जो छब्बीस सौ रुपये पे रिकॉर्डेड है वो होनी चाहिए टू फोर एट फाइव से। तो इससे इसकी एंट्री क्या होती है जी एन आर वी एडजस्टमेंट की, इन्वेंट्री क्रेडिट और बच्चों <clears throat> कॉस्ट ऑफ सेल डेबिट जी। तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा बच्चों आपका, जब ये एंट्री करेंगे तो आ, अब आपने क्या करना है, आपने खर्चे को बढ़ाना है ना, एक्सपेंस डेबिट होगा, जब एक्सपेंस बढ़ेगा तो प्रॉफिट कम, इतने से प्रॉफिट कम हो जाएगा जी आपका जी। इसमें कहता है इन्वेंट्री की वैल्यू बता दीजिए, ये अल्फा बीटा गैमा, वो आप आपने पढ़ा था ना आइटम बाय आइटम का कॉन्सेप्ट, ये वो है जी, हर आइटम डिफरेंट डिफरेंट। ये कॉस्ट है जी उनकी, ये कॉस्ट है जी, ये कॉस्ट है, ये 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 कॉस्ट है जी सबकी, ये अलहदा अलहदा। अब इधर देखें जी पंद्रह रुपया सेलिंग प्राइस है, सेलिंग एक्सपेंस तीन रुपये हैं, तो ये बारह होगी ना बच्चों, तो लोअर क्या है दोनों में से, दस लोअर है, दस मल्टीप्लाई बाय तीन सौ कर दें, जो जवाब आएगा इधर जी, इसमें प्लस ये करना है, ये है जी फोर्टीन माइनस पाँच, ये नौ है बच्चों, दोनों में से लोअर क्या है ये, तो तेरह रुपये ज़्यादा है, कॉस्ट ज़्यादा, एन आर वी कम, थ्री एटी मल्टीप्लाई बाय नाइन, जो जवाब आया इधर लिख दें। अब इन दोनों में से लोअर क्या, फोर्टीन माइनस टू ये हो जाएगा बच्चों ट्वेल्व और कॉस्ट है पंद्रह, तो लोअर है जी N R V multiply by दो सौ चालीस यूनिट्स जी। जब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे इसके साथ तो इधर जो जवाब आएगा इन तीनों को ऐड करें, ये आ जाएगा जी नाइन्टी थ्री हंड्रेड जी बच्चों। इसमें भी इन्वेंट्री की कॉस्ट का कहता है जी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कितने पे आ, आपने स्टॉक को रिकॉर्ड करना है, mobile A B C D, तो जो लोअर है उनको ऐड कर दें, इधर तैंतीस सौ, इधर तेरह हज़ार लोअर है, मोबाइल की ये कॉस्ट है, ये एनआरवी है, इधर ये लोअर है बच्चों और इधर ये लोअर है, इन चारों को ऐड कर लेंगे लोअर है, आपके पास जवाब आ जाएगा बच्चों जी। आगे कहता है एंटिटी सोल्ड गुड्स एक मिलियन की, कहता है जी uh, उसकी कॉस्ट है छः लाख रुपया, वन मिलियन, छः डिजिट्स होते हैं बच्चों वन के बाद जी। कहता है इतनी कॉस्ट है। आगे कहता है जी <clears throat> वो कैरिज आउटवर्ड इतनी है और कमीशन पेड इतना है। कहता है what is the gross and net profit. भैया सेल में से सीधा डायरेक्ट खर्चा जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, सही है जी, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होती है चीज़ को बनाने की कॉस्ट, सही है जी, तो ये डायरेक्ट कॉस्ट है, ये माइनस करें तो आपके पास आएगा ग्रॉस प्रॉफिट। अब ग्रॉस प्रॉफिट में से आपको माइनस करने पड़ेंगे ऑपरेटिंग एक्सपेंस, पचास हज़ार ये जो कमीशन पे किया और बच्चों <clears throat> ये जो कैरिज आउट है, सही है जी, ये भी माइनस कर दें तो नेट प्रॉफिट आ जाएगा तीन लाख रुपया जी। Any amount of write down of inventory to net realisable value should, कहता आपने एक्सपेंस रिकॉर्ड करना है उस पीरियड में जिस पीरियड में राइट डाउन हुआ, ये तो आसान था खैर जी। बच्चों ये आ, कहता है जी एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस में से दो चीजें माइनस कर दें, less estimated cost of completion and estimated cost of sale, इसको बच्चों एनआरवी कहते हैं। कहता what is the amount of write down of inventory, कहता कितने से इन्वेंट्री जो है उसकी इन्वेंट्री ने कम होना है, ये राइट डाउन का मतलब ये है, राइट डाउन नीचे चालीस यूनिट्स हैं बच्चों, दस उसमें से डैमेज हैं, तो मैंने आपको ये तरीका बताया था, टोटल यूनिट्स चालीस हैं, इसमें से बच्चों गुड ये है और डैमेज्ड ये हैं, ये डैमेज हैं बच्चों, ये थर्टी हैं और ये टेन है बच्चों। इस पे तो आ, वो मुझे सेंड कर दिया चैप्टर फोर वाला जी, जज़ाकल्लाह। ये कॉस्ट है बच्चों, ये एनआरवी है, तो इसकी तो एनआरवी निकालने की जरूरत ही नहीं होती। हाँ इसकी एनआरवी निकालनी पड़नी है, ये तो कॉस्ट पे ही रिकॉर्ड होगी। सही यूनिट्स कौन बच्चों कम पे बेचता है जी। <clears throat> कैसे आएगी? कहता जी the cost per unit is two five five four. अच्छा जी टू फाइव फाइव फोर है जी, ये टू फाइव फाइव फोर जी ये कॉस्ट है। और कहता नॉर्मल सेलिंग प्राइस वो तो बहुत ज़्यादा, खैर two double two nine double zero. Damage units are expected to be sold sixty percent of normal selling price. अच्छा अब बच्चों देखो एनआरवी कैलकुलेट करनी है ना आपने, तो एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस क्या होगी? एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस ये होगी बच्चों twenty nine hundred multiply by sixty percent करें, ये आपके पास आएगा, अल्लाह भला करे आपका वन सेवन फोर जीरो जी। उसमें से मजीद आपको लेस करना पड़ेगा एस्टिमेटेड सेलिंग कॉस्ट या कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन जो भी है। कहता है जी सेलिंग कॉस्ट एक सौ पचास इंकर्ड होनी है on each unit, whether normal या डैमेज। जी बच्चों उनतीस सौ में से अगर आप वन फिफ्टी माइनस भी कर देंगे ना फिर भी इसकी एनआरवी ज़्यादा है, इसने तो इतने पे ही रिकॉर्ड होना है। अच्छा जी लेस इसमें से कर रहे हैं जी वन फिफ्टी जी, ये आ जाएगा मेरे भाई वन फाइव नाइन जीरो। तो डैमेज वालों की एनआरवी है जी वन फाइव नाइन जीरो, ये लोअर है भाई, ये लोअर है। आप देखें तीस को मल्टीप्लाई करें इसके साथ, ठीक है जी, तीस यूनिट्स इससे मल्टीप्लाई होंगे, प्लस करना है आपने इस पे रिकॉर्ड होंगे, ये आएगा सेवन ई ए बच्चों। और जी इसको मल्टीप्लाई कर दें दस को वन फाइव, तो ये आ जाएगा, अल्लाह भला करे आपका जी, ठीक है जी। ये इससे करना है आपने जो लोअर है, इन दोनों को ऐड कर लो बच्चों आप, seven two zero plus one five nine double zero, ये आ जाएगा जी नाइन फाइव टू जीरो, ये बच्चों आपके पास आ जाएगा जी, ठीक है जी, ये आ जाएगा जी। लेकिन मसला ये है, उसने ये नहीं पूछा कि एनआरवी कितनी, उसने कहा जी बताएं इस टाइम चालीस यूनिट्स किस पे रिकॉर्ड होंगे बच्चों, कॉस्ट पे होंगे। तो भैया चालीस यूनिट कॉस्ट पे रिकॉर्डेड हैं, यानी चालीस मल्टीप्लाई बाय two double five four, जो है जी एक सौ दो, यानी इनकी जो कॉस्ट है वो है, जज़ाकल्लाह शुक्रिया जी, one zero two one six zero ये कॉस्ट है जी। इतने पे रिकॉर्डेड हैं, इतने पे रिकॉर्डेड हैं, होने इतने पे चाहिए बच्चों एनआरवी पे, क्योंकि एनआरवी एन, खैर ये तो सही रिकॉर्डेड है ना, इनमें मसला है, ठीक है जी। आप देखें जी कितने से राइट डाउन है बच्चों, फाइव टू जीरो जी, नाइन सिक्स फोर जीरो अप्रॉक्सीमेटली इतना बनता है, मेरे से अगर एरर नहीं हुआ कैलकुलेशन में तो ये बनता है नाइन सिक्स फोर जीरो, ठीक है जी। यही यही इधर आ गया, ये मैंने वर्किंग कर दी, किसी ने नोट करना है तो कर ले, उम्मीद है मेरी बात समझ गए हैं बच्चों आप लोग, ठीक है। अच्छा जी इधर आ जाएं जी, इस इधर सवाल पूछता कहता कैलकुलेट करें एनआरवी पर यूनिट। तो बच्चों ये तो आसान है क्वेश्चन, कहता है ट्वेंटी यूनिट्स ऑफ प्रोडक्ट जी इतना कॉस्ट इतनी है, ईच का मतलब एक की, product has be sold has been sold चार हज़ार पर यूनिट, इतना कमीशन पे करते हैं। अच्छा जी, कहता है न्यू प्रोडक्ट आ गई, कहानी सुना रहे जी। कहता जी आ, अब जो है it is similar to product B and is being marketed, कहता है बत्तीस सौ रुपये की वो मार्केट में सेल कर रहा है कंपेटिटर। हमने उसका क्या करना है, हमने तो अपनी सेलिंग प्राइस देखनी है। गालिब साहब ने अपनी प्राइजेस रिड्यूस कर दी है, पैंतीस सौ रुपये पे ले आया, लेकिन इसमें से एक सौ पचास रुपये सेलिंग कॉस्ट भी तो माइनस करनी है ना। एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस इतनी है, कंपेटिटर की नहीं लेनी, अपनी लेनी है, अपनी चीज़ की। और बच्चों इसमें से सेलिंग कॉस्ट माइनस करें, एनआरवी पर यूनिट इतनी आ जाएगी जी। अब बहुत अहम बात बच्चों याद रखना, जो हमारे हमारा क्लोजिंग स्टॉक होगा वो अगले काउंटिंग पीरियड का ओपनिंग बनेगा, ठीक है, ये बात याद रखनी है। तो in preparation of financial statement for current year closing stock understated है। अगर मेरे भाई हमारा क्लोजिंग स्टॉक अंडरस्टेटेड है, क्लोजिंग स्टॉक का ताल्लुक प्रॉफिट के साथ डायरेक्ट है, तो हमारा क्या होगा बच्चों, जब क्लोजिंग स्टॉक अंडरस्टेटेड है तो हमारा प्रॉफिट भी इस साल का क्या है, अंडरस्टेटेड है, सही है सर। और नेक्स्ट ईयर का यही जो क्लोजिंग स्टॉक है ओपनिंग बन जाएगा। अब जब ओपनिंग अंडरस्टेटेड है तो इसका रिलेशन प्रॉफिट के साथ क्या है मेरे भाई, इनवर्स है, याद रखना। वो अंडरस्टेटेड तो प्रॉफिट ओवरस्टेटेड है। ये लिख लें कहीं मेरी बात रोक के, ये जो अभी बताया आपको।
कहता क्लोजिंग, अ, इन्वेंट्री इतने से रिकॉर्डेड है इंस्टेड ऑफ 180,000, कहता इतने पे आनी चाहिए थी 180 से, आ 240 से रही है। बच्चों आप बहुत तवज्जो से बात सुनिएगा। आप देखो sale less cost of sale, तो क्लोजिंग इन्वेंट्री क्लोजिंग स्टॉक आता किधर है? ग्रॉस प्रॉफिट से ऊपर आता है, ऊपर आता है, ऊपर आता है, सही है ना, फिर ग्रॉस प्रॉफिट आता है। तो भाई ग्रॉस प्रॉफिट बड़े वाला प्रॉफिट है, ग्रॉस प्रॉफिट से ऊपर वाली जो चीज होगी ना बच्चों, उसमें अगर कोई मसला होगा सेल में या कॉस्ट ऑफ सेल में, तो ना सिर्फ ग्रॉस प्रॉफिट हिलेगा बल्कि नेट प्रॉफिट भी हिल जाएगा। अब जब बच्चों देखो आपने क्या किया, आपने 2,40,000 से क्लोजिंग स्टॉक को रिकॉर्ड किया, हालांकि होना 180 से चाहिए, 60,000 से ज्यादा रिकॉर्डेड है, जिस वजह से आपका प्रॉफिट ओवरस्टेटेड है, ज्यादा है, एग्जैजरेटेड है। और भाई ये sale less cost of sale, cost of sale का पार्ट है, तो ये ग्रॉस प्रॉफिट से ऊपर वाली चीज, तो जब आप ऊपर से नीचे आते हैं तो बच्चों सारे प्रॉफिट हिल जाएंगे, फिर ग्रॉस प्रॉफिट हिलेगा, दादाजी हिलेंगे ना तो सारे हिल जाएंगे, सही है जी, बात समझ रही है ना मेरी? दादाजी में मसला तो सब में मसला होगा, जेनेटिक जीन्स का प्रॉब्लम। अच्छा जी, तो बच्चों दोनों हिल जाएंगे, दोनों हिल जाएंगे, उम्मीद है मेरी बात समझ गए हैं। ग्रॉस प्रॉफिट भी हिलेगा, नेट भी हिल जाएगा। ये जो एग्जाम्पल दी जाती है ना बच्चों, ये ऐसे नहीं दी जाती, बात समझाने की नीयत से दी जाती है। अच्छा जी, कोई फतवा ही ना लगा देना भाई मेरे थे। What is the value of cost of good sold? कहता जी, अ, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड आपने बतानी है। कहता if entity uses weighted average, ठीक है बच्चों कोई मसला नहीं, अभी बताते हैं। ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी है जी, अ, सॉरी इन्वेंट्री ओपनिंग है जी इतनी, आप इसको इससे मल्टीप्लाई करें ओपनिंग इन्वेंट्री आ जाएगी, सही है जी। और यूनिट्स इतने हैं। और बच्चों कहता है during the month it made purchases of कितना बच्चों, आ, 40,000 की। <clears throat> लेकिन मेरे भाई इधर आए, कहता सेल इतने 50,000 यूनिट सेल हो गए हैं। तो भाई जी बच्चों, आ, देखें ये ओपनिंग स्टॉक है, आप क्या करें 35,000 को मल्टीप्लाई करें 3.5 से, ठीक है, और डिवाइड कर दें 35,000 से। आपको वेटेड एवरेज रेट निकालना सिखाया है ना। अच्छा जी देखें आपने कॉस्ट ऑफ सेल निकालनी है तो जितने यूनिट्स बच, जितने यूनिट्स बिके हैं उतने की कॉस्ट ऑफ सेल आएगी ना, तो 50,000 को मल्टीप्लाई किसी रेट से करना पड़ना है जो कि एवरेज आउट होगा। और ड्यूरिंग द ईयर आपने कितने यूनिट्स लिए, मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ 35,000 मल्टीप्लाई बाय 3.5 जी divided by 35,000 plus 40,000 multiply by मेरा ख्याल 5 है जी, और यूनिट्स कितने हैं 40,000 बच्चों। ये आपके पास वेटेड एवरेज रेट आ जाएगा, ठीक है, ये वेटेड एवरेज रेट आ जाएगा ना आपके पास। जो रेट आया उसको मल्टीप्लाई कर दें 50,000 से, जितने यूनिट्स बिके उतने की कॉस्ट ऑफ सेल आएगी, ये जवाब आ जाएगा। कहता जी बताएं कौन सा मॉडल जो है is not permitted, which of the following cost model is not permitted under I A S 2। अ, बच्चों ये तो परमिटेड है, अ, जुहैर साहब, इसका जवाब गलत लगा दिया आपने, ये लाइफो है, लाइफो, ये परमिटेड नहीं है, ये तो परमिटेड है ना, ये की में तो नहीं मसला था चलें कोई नहीं, ये भी परमिटेड है, वेटेड एवरेज भी परमिटेड है, और एक्चुअल कॉस्ट तो एक्चुअल कॉस्ट है ना, ये लाइफो पहले वक्तों में होता था, अब नहीं होता जी। इधर आए जी, कहता है नो यूनिट्स वर सोल्ड इतना, what would be the cost of closing stock, और कहता है जी वेटेड एवरेज है परपेचुअल। तो भैया देखो जब यूनिट्स बिके ही नहीं है, देखिए इशुएंस ही कोई नहीं है, तो आप इन सबको पकड़ें, सही है जी। ये वैसे पीरियोडिक का फॉर्मूला है, लेकिन अगर कोई यूनिट्स बिके ही नहीं है तो भैया आप बार बार रेट क्यों अपडेट कर रहे हैं, एक ही दफ़ा सारे यूनिट्स को पकड़ें, ये चालीस हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार प्लस साठ हज़ार डिवाइड करते हैं बच्चों चार सौ प्लस एक सौ प्लस तीन सौ से, आपके पास वेटेड एवरेज रेट आ जाएगा, सही है। परपेचुअल, परपेचुअल में वैसे हम हर, हर जैसे जैसे परचेजेज होती हैं रेट अपडेट होता है, फिर जब इशुएंस ही कोई नहीं है तो बच्चों क्यों हमने रेट दोबारा दोबारा अपडेट करना है जी। ये को-, ये आपके पास ऊपर कॉस्ट आ गई, डिवाइडेड बाय इनके यूनिट से करें जी, आपके पास वेटेड एवरेज रेट आ जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, आप भैया क्या उसका नाम है, जब यूनिट्स बिके ही नहीं है तो सारे के सारे क्लोजिंग स्टॉक में पड़े होंगे, तो ये टोटल कर लें चार सौ, ये, अ, हंड्रेड प्लस तीन सौ प्लस चार सौ डिवाइड कर दें आठ सौ से, कॉस्ट को डिवाइड करें आठ सौ से, आपके पास रेट आएगा, मल्टीप्लाई कर दें क्लोजिंग स्टॉक के यूनिट्स जो कि आठ सौ बनते हैं जी। अच्छा उसने पर, पर अच्छा पर यूनिट पूछा है, हाँ ठीक है, तो ये टोटल कॉस्ट है, इसको डिवाइड कर दें बच्चों आठ सौ से, तो ये आप, आपके पास ये आ जाएगा जी। बच्चों कहता है पीरियोडिक में, तो बच्चों पीरियोडिक में भी यही जवाब आना है, आप क्यों बार बार रेट को अपडेट कर रहे हैं, फ़ायदा नहीं है अपडेट करने का। याद रखिएगा हमेशा पेपर में सवाल आ सकता है, जब यूनिट, जब इशुएंस नहीं है तो वेटेड एवरेज है, परपेचुअल चाहे पीरियोडिक, जवाब हमेशा सेम आया करेगा जी। कहता है डिस्क्लोजर बता दें जो कि I S to के मुताबिक है जी। कहता है एवरेज होल्डिंग पीरियड हमने पढ़ा ही नहीं कहीं, लिस्ट ऑफ मेजर कस्टमर कहीं नहीं पढ़ा, amount of expense, expense recognise ji, write down of inventory ये बताना पड़ता है आपको, एवरेज लीड टाइम ये नहीं बच्चों पता नहीं क्या है ये जी। कहता जी ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक की आपने एंट्री बतानी है जी। जी बताइए बच्चों, बताएं जी। सबसे पहले आप क्लोजिंग की बताएं, क्लोजिंग स्टॉक आपका एसेट है तो स्टॉक डेबिट हो जाएगा और कॉस्ट ऑफ सेल क्रेडिट हो जाएगी जी। <clears throat> जी बच्चों क्लोजिंग स्टॉक है जी थर्टी फाइव थाउजेंड का, तो ये डेबिट और cost of sale credit. Opening किससे रिवर्स है, ओपनिंग, अ, स्टॉक का आपका क्रेडिट हो जाएगा और कॉस्ट ऑफ सेल डेबिट होगी जी। ये, ये आपको ना उसमें टिप्स भी दी थी, दो तरीके हैं इस एंट्री को याद करने के। सर लिखा तो नहीं है किस सिस्टम में अ, एंट्री करनी है, तो बच्चे जब कुछ नहीं लिखा तो ऑप्शन देखें ना, पीरियोडिक के मुताबिक कहा है उसने। क्या था ट्रायल बैलेंस के अंदर परचेजेज और परचेज रिटर्न आ रही हैं, तो इंडिकेशन क्या है, ये पीरियोडिक सिस्टम है या परपेचुअल? तो बच्चे पीरियोडिक होगा ना, उसमें तो कॉस्ट ऑफ सेल आती है और क्लोजिंग स्टॉक आता है। In which two of the following periodic, uh, may be more suitable, जब बहुत, जब लार्ज साइज हो आइटम्स का और लो वैल्यू की हो, सही है, उसमें लिखा हुआ है ना डिफरेंसेस में। कहता है पीरियोडिक सिस्टम है, which two of the following are correct.
For recording a credit sale transaction, receivable debit और क्रेडिट सेल्स हो जाएंगी ना। कहता और कॉस्ट ऑफ सेल की कोई एंट्री इसमें नहीं होती, no other entry is required, बस यही एंट्री होती है। अगर लफ्ज़ हो ना परपेचुअल तो बच्चों फिर एक और एंट्री भी होनी है, कॉस्ट ऑफ सेल डेबिट और इन्वेंट्री क्रेडिट। कहता जी पीरियोडिक सिस्टम है, कहता नॉर्मल लॉस की एंट्री बच्चों होती नहीं है, परपेचुअल सिस्टम है। अभी ऊपर आ, कहता जी बताएं जी रिकॉर्डिंग क्रेडिट सेल रिटर्न, तो sale return debit receivable credit. इसके साथ जब इनकम कम हुई अब खर्चा भी कम करें ना, जब चीज़ें वापस आई होंगी तो इन्वेंट्री बढ़ गई होगी, इन्वेंट्री डेबिट और खर्चा कम कर दें, क्रेडिट कर दें, कॉस्ट ऑफ सेल क्रेडिट। जी आगे बच्चों कहता है जाफर एसोसिएट सोल्ड अ जनरेटर तो इतना जी फॉर रुपीज़ इतने का, दस price is net of sixty percent special discount, ये स्पेशल डिस्काउंट दिया है। कहता है Jafar associate normally sell items at twenty five percent markup and uses perpetual inventory system to record the inventory. कहता जी आपने हमें बताना what is the correct to update the inventory. कहता इन्वेंट्री ने अब कम होना है ना बच्चों, अब इसमें एक मसला है, आप चीज़ डिस्काउंट नेट ऑफ डिस्काउंट ही रिकॉर्ड करते हैं, सेल इतने की ही है, लेकिन मसला ये है आपने ना अपनी चीज़ की कॉस्ट निकालनी है, लेकिन ये तो नेट ऑफ डिस्काउंट है, सही है, आपने परसेंटेज की मदद से ये निकालनी है, तो आपको पहले इसके अंदर डिस्काउंट ऐड करना पड़ेगा। कई पॉइंट लिख लें, जब आपको कॉस्ट निकालनी पड़े इसको लिख लें, नया पॉइंट आपके लिए। असल में कैफ थ्री कॉस्टिंग में आप बहुत डिटेल में पढ़ा करेंगे इस तरह की कैलकुलेशंस। सेल हमेशा नेट ऑफ डिस्काउंट ही रिकॉर्ड होगी, लेकिन जब आपने कॉस्ट निकालनी है ना तो नेट ऑफ डिस्काउंट की मदद से जब निकालेंगे मार्जिन मार्कअप वाला कॉन्सेप्ट, तो वो गलत आ जाएगी कॉस्ट ना, कॉस्ट तो उतनी है, वो तो आपने सस्ती बेची है चीज़। जी बच्चों अब कहता है जी ये आपने पहले इसको सही किया कॉस्ट निकालने के लिए, कहता जी twenty five percent mark up, इसका मतलब है cost plus profit is equal to sales. बच्चों मार्कअप का मतलब है जी ये जी प्रॉफिट पच्चीस परसेंट मार्क अप, मार्कअप हमेशा कॉस्ट पे लगता है, तो ये एक सौ पच्चीस होगा जी, एक सौ पच्चीस से डिवाइड करें मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करते हैं, जवाब आ जाएगा जी आपके पास। तो ये आएगा जी आ, जी ये आ जाएगा जी बारह लाख रुपया, ये जवाब है बच्चों। ये पॉइंट लिख लें जी, ये लिख लें जी, कॉस्ट निकालने के लिए जो स्पेशल डिस्काउंट है उसको माइनस करना पड़ता है, ठीक है। इसका जवाब ये नहीं है बच्चों, ये जवाब है इसका, ठीक है, ये जवाब है जी इसका, ये, ये वाला, ये जवाब है बच्चों, बीटा जवाब है, पहला जवाब नहीं है, वो गलत रेट लगा हुआ है इधर, उन्होंने वन डबल फोर जीरो पे लगाया जो कि गलत है जी। The accounting concept that requires, एक मिनट जी, मेरा ख्याल है सोल्यूशन जो ऑनलाइन वालों आपके पास है उस पर भी ये गलत है, ठीक है, सही कर लें। कहता है require valuation of inventory lower of cost और एनआरवी, प्रूडेंस कॉन्सेप्ट है बच्चों, ये समझाया था। कहता मार्जिन जी पच्चीस परसेंट जी, बताएं कौन सी चीज़ सही है, यानी इसका मतलब ये है ये हंड्रेड है, ये पच्चीस है और ये है जी सेवेंटी फाइव। कितना बच्चों? सेवेंटी फाइव, ठीक है, लें बच्चों। अच्छा जी, अगर इसको और इसको देखें ना तो बच्चों ये आप मैच ही नहीं होगा, आप करके देख लें, सही है। अगर आप इसको रखते हैं जी कॉस्ट ऑफ सेल, ये देखें ना इस तरह कर लेते हैं बच्चों, आपको क्या चाहिए, कॉस्ट कितनी होनी चाहिए, सेवेंटी फाइव होनी चाहिए। तो जब आप इस तरह करेंगे ना, एक लाख डिवाइडेड बाई एक सौ बीस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करें तो ये आएगा ही नहीं बच्चों, ये तो eighty three point three three something आ रहा है, सेवेंटी फाइव नहीं आ रहा, ये भी गलत है बच्चों। एक लाख डिवाइडेड बाई एक पच्चीस, ये एटी परसेंट आ रहा है। मैंने मैं, मैं क्या कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ बच्चों, ये सेवेंटी फाइव नहीं बनता, सही है, सेवेंटी फाइव नहीं बनती कॉस्ट ये जी। ये करके देख लें बच्चों, सही आएगा। आप एटी को डिवाइड करें वो एक सौ छः पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन या थाउजेंड में कर लें, जैसे भी करना है, सही है। तो ये जवाब इस तरह इसको सॉल्व करना है बच्चों। वो पूछना चाह रहा है असल में मार्जिन पच्चीस परसेंट अगर हो तो कौन सी चीज़ सही है। At time of inflation in which method closing inventory is higher, बच्चों फाइफो में होगी, ये तो बताया था आपको। कहता जी फ्री सैंपल जो है परपेचुअल में उसकी एंट्री बता दें, मार्केटिंग एक्सपेंस डेबिट और इन्वेंट्री क्रेडिट। और अगर पर, अगर पीरियोडिक होता तो इधर परचेज आ जाना था, बाकी सेम है जी। नेट रियलाइजेबल वैल्यू जी, कहता है जी एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस में से लेस करना है आपने फर्दर कॉस्ट ऑफ कंप्लीशन और बच्चों मार्केटिंग सेलिंग कॉस्ट, ये जवाब है बच्चों। कहता when NRV is less than cost of sale, NRV कम है, normally which entry is required to pass, तो बच्चों cost of sale debit inventory credit, simple. दो रीजंस बता दें बच्चों, reason of maintaining inventory to avoid stock out और variation, sorry meet variation in production demand, ये आखिरी लर्निंग ऑब्जेक्टिव में लिखा हुआ है बच्चों चैप्टर सेवन में। कहता when an inventory sold how its carrying amount accounted for, कहता जी जब इन्वेंट्री सेल हो जाती है तो एंट्री क्या होती है बच्चों, एक होती है ना सेल वाली, उसने कॉस्ट की एंट्री पूछी है तो आप कहते हैं जी कॉस्ट ऑफ सेल डेबिट और inventory credit, it is transfer to cost of goods sold, cost of sale जो है। सेलेक्ट the correct, कहता जी estimated selling price should always be equal to fair value, नहीं बच्चों गलत है, फेयर वैल्यू का मतलब है मार्केट वैल्यू, ये दुकानदार की मर्जी है मार्केट वैल्यू पे चीज़ बेचे या उससे कम करके बेच दे या महंगी बेचे, नॉर्मली महंगी तो कम ही बेचेगा, कस्टमर ही नहीं आएंगे। हो सकता है मार्केट में सौ रुपये की चीज़ है, आप कहते हैं नहीं मैंने नाइन्टी की बेचनी है, डिस्काउंट लगाना है, आपकी मर्जी है। कहते हैं एस्टिमेटेड सेलिंग प्राइस, तो ये गलत है। May or may not equal to fair value depending on how entity sell the product in the ordinary course, बिल्कुल ये वाली स्टेटमेंट सही है, दुकानदार की मर्जी बच्चों। Under what circumstances inventory usually write down to NRV, बच्चों जब कॉस्ट ज़्यादा है एनआरवी से या एनआरवी कम है कॉस्ट से जी।
कहता what is the implication when inventories are written down to NRV. बच्चों जब एनआरवी एडजस्टमेंट की जाती है तो आपका एसेट कम हो जाता है, करंट एसेट, और आपका खर्चा बढ़ जाता है। कैरिंग अमाउंट ऑफ इन्वेंट्री कम हो जाती है ना एसेट की को, and difference is recorded as an expense. ये बात सही है बच्चों। In which situation, uh, what's may the cost of inventory may not be recoverable. बच्चों जब देखो ना, जब इन्वेंट्री आपकी डैमेज होगी या ऑब्सोलीट होगी ना, ये रीजंस उधर लिखी थी। सेलिंग प्राइस अगर बढ़ जाए तो बच्चों एनआरवी ज़्यादा होती है। Estimated selling price, uh, cost of completion decrease होगी बच्चों, डिक्रीज होगी तो आपकी क्या एनआरवी ज़्यादा नहीं होगी जी, जब कम अमाउंट माइनस करेंगे तो। The, uh, when inventory class, नहीं बच्चों ये रीज़न नहीं है, ये है। कहते हैं अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट बता दें NRV of raw material if finish good are expected to be sold at या और अबव कॉस्ट। कहता है उसके बराबर बिक जाए, ये हमने एक्सेप्शन पढ़ी थी, बराबर पे बिक जाए या ज्यादा पे बिके फिनिश गुड। जब फिनिश गुड में मसला नहीं है तो बच्चों फिर एक्सेप्शन है, रॉ मटेरियल और आप सेमी फिनिश गुड पे भी चार्ज ना करें एनआरवी, ठीक है बच्चों, एडजस्टमेंट ना करें, एक्सेप्शन है, पढ़ाया था आपको आइटम बाय आइटम से नीचे ना, उसमें एक्सेप्शन में जाके पढ़ाया था ये। कहता है NRV is ignored in inventory accounting. कहता है what does substance over form mean in the context of inventory. तो सब्सटेंस ओवर फॉर्म का मतलब ये होता है जी, अ, देखें चीज़ किसी और की है लेकिन कंट्रोल इस पर किसी और का है, इसे कहते हैं सब्सटेंस ओवर फॉर्म। कहता है लीगल टर्म कुछ और है जी। लीगल टर्म क्या है जी, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ जी। लीगली, अ, एक घर है जी, वो, अ, मिस्टर ए ने अपने वाइफ के नाम पे लगा दिया, लेकिन लगाया इसलिए है कि जी अथॉरिटीज़ को टैक्स वगैरह ना देना पड़े या इस तरह की चीज़ें ना बचने के लिए, बच बचाव करने के लिए। और स-, लेकिन चलती किसकी है, मिस्टर ए की या वाइफ की नहीं चलती, मिस्टर ए की चलती है, या वाइस वर्सा भी कर सकते हैं, दोनों आजकल दोनों चल रहे हैं मार्केट। अच्छा बहरहाल, अ, ये आप देख लीजिएगा। सब्सटेंस ओवर फॉर्म का मतलब ये है कि जो लीगल, जो लीगल फॉर्म है ना वो डिफरेंट है, और क्या नतीजतन जो दिखने में नजर आ रहा है वो कुछ और है, सही है, दिखाया कुछ और जा रहा है, एक्चुअल में कुछ और है, इसे कहते हैं substance over form. The economic, ये नया था आपके लिए, ये ज़रा याद कर लीजिएगा, ये आ सकता है पेपर में। कहता है the economic substance of transaction is more important than its legal form. कहता है आपने बज़ाहिर तो किसी और के नाम पे ऐसा ट्रांसफ़र किया लेकिन कंट्रोल उसका आप पे है, आप, आपके पास है जी। कहता है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इकोनॉमिक सब्सटेंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, असल हालत, एक्चुअल हालत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लीगल फॉर्म से। अब आप कहेंगे सर बताएं फिर ये एसेट की डेफिनेशन में, डेफिनेशन में रिकॉर्ड करना है इसको एसेट या नहीं करना। बच्चों ये एक लहदा बातें हैं, छोड़ें बस, इस बात को याद करना, इतना कम्प्लेक्स ना करें, ठीक है। एक छोटी सी बात थी किताब में एक लिखी थी, बस आपको बता दी, परेशान नहीं होते ज़्यादा। Which of the four two, uh, circumstances कहता नेसेसिएट स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन। बच्चों ये याद कर लें, इंपॉर्टेंट है जी। स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन तब होती है when goods are produced for a specific, uh, project। जब किसी स्पेसिफिक प्रोजेक्ट के लिए चीज़ें बनाई जाएं तो बच्चों स्पेसिफिकली इसको आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि ये ये चीज़ें हैं और उनकी कॉस्ट भी अलहदा करनी पड़ती है। और जब कहता when goods are not ordinarily interchangeable, कहता तो नॉर्मली उनको इंटरचेंज नहीं किया जा सकता, इसको क्रैम कर लें बच्चों।
देख किताब की लाइन के एमसीक्यूज हैं, बन सकते हैं, पेपर में आ सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, बस इसको याद कर लें। क्या था, under the weighted average cost formula. मैं ये नहीं चाहता कि आपको जो एमसीक्यूज दिए जाते हैं आपने उसमें से हंड्रेड मार्क्स लेने हैं, बस पास हो जाएं, बाकी ये आपका लर्निंग पॉइंट, ये आपके लिए लर्निंग है, नई चीज़ें हैं कुछ इसमें, तो टेस्ट लाजमी दें। कहता जी वेटेड एवरेज में how is the cost of each item determined. बच्चों वेटेड एवरेज में आपने क्या करना है जी, by taking weighted average of similar item, और उसमें बिगनिंग ओपनिंग स्टॉक की कॉस्ट को भी ऐड करते हैं जी। अच्छा जी, which inventory method is most method is often use in retail industry. बच्चों रिटेल मेथड इस्तेमाल होता है, और मैंने समझाया भी था रैपिडली चीज़ें इंक्रीज होती हैं, ठीक है जी, और सिमिलर प्रॉफिट्स होते हैं, दो निशानियाँ थी। What does the retail method use to determine the cost of inventory. बच्चों सेल वैल्यू की मदद से कॉस्ट फाइंड की जाती है रिटेल मेथड में, याद रखिएगा, बस याद कर लें इस बात को। In inventory costing why it is impracticable to use other costing method for rapidly changing. बच्चों क्योंकि उनके ना सिमिलर मार्जिन होते हैं, प्रॉफिट जो है ना वो सिमिलर होता है, इसलिए बाकी कोई लग नहीं सकता उस पर। ये तीन चार ना रिलेट करते हैं बच्चों किस से, रिटेल मेथड से। क्या था, under what circumstances specific identification of cost is necessary for, बच्चों ये तो रिपीट हुआ है शायद जी, when inventories are use for specific project. क्या था, कौन सी स्टेटमेंट सही है, same cost formula is use for inventories if item have same nature. बिल्कुल सही बात है, अगर आइटम्स की नेचर सेम है तो सेम फार्मूला लगाएं, या फाइफो या वेटेड एवरेज। आइटम्स है डिफरेंट नेचर और यूज, डिफरेंट फार्मूला, कहता आइटम जो है ना उनकी नेचर चेंज है, तो बच्चों फिर डिफरेंट फार्मूला का इस्तेमाल किया जा सकता है, दोनों सही है। फार्मूला का मतलब है वेटेड एवरेज या फिर फाइफो। कहता है जी विच और सिस्टम का मतलब पीरियोडिक और परपेचुअल। कौन सी स्टेटमेंट सही है, आइटम हैविंग डिफरेंट नेचर और यूज, कॉस्ट, कहता है जी cost cost different formulas may be justified. ये कर लेना, इसको रिमूव, ये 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 ज़रा सही कर लें, ये कॉस्ट का लफ्ज़ सही नहीं लिखा। कहता जी जब इस्तेमाल या नेचर डिफरेंट है तो फिर डिफरेंट फार्मूला जस्टिफाइड है, बिल्कुल सही बात है। कहता ये ऊपर पढ़ के आए हैं, different cost formula is justified on same items but different location. नहीं बच्चों ये नहीं है। अब बच्चों जब आपकी ना आइटम सेम है, नेचर वगैरह सेम है, तो जगह के चेंज होने की वजह से ये कोई दलील नहीं है। लाहौर में चीज़ें पड़ी हैं, दूसरा फैसलाबाद में, आपने कहा जी लोकेशन चेंज है इसलिए फार्मूला चेंज कर देते हैं। कहता स्टैंडर्ड कहता है, कहता ये कोई दलील नहीं है। I S to inventory के स्टैंडर्ड का नाम है, ठीक है बच्चों, I S to inventory ये स्टैंडर्ड का नाम है। वो कहता है कि जी अगर लोकेशन, कहता है लोकेशन चेंज होने की वजह से आप फार्मूला चेंज नहीं कर सकते, सही है। अगर फाइफो है तो फाइफो लगाएं, वेटेड एवरेज है तो वेटेड एवरेज लगाएं। हाँ अगर नेचर जो है बच्चों वो चेंज है आइटम्स की, हाँ फिर चेंज किया जा सकता है। ये याद करने वाली बात है, लोकेशन या जियोग्राफिकल एरिया की वजह से चेंज नहीं होगा formula. When are the carrying amount of inventory are recognise as an expense. बच्चों जब इन्वेंट्री सेल हो जाए, कहता what is the primary purpose of disclosing the, बच्चों क्लैरिटी आए, ट्रांसपेरेंसी आए ना, अंडरस्टैंडिंग हो user of the financial statement को। कहता है in the perpetual system why it is directly, what is directly debited. Perpetual inventory system में बच्चों परचेजेस जो होती हैं ना वो डेबिट होती हैं, सही है, सेल तो नहीं, वो तो क्रेडिट होती है, परचेज रिटर्न क्रेडिट होती है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बच्चों। कहता जी what is directly debited in inventory account, ये इन्वेंट्री का अकाउंट है ना, इधर डेबिट बच्चों इधर क्रेडिट। मेरे दिल में ये ख्याल आता है, पहले आता है फिर क्रेडिट आता है जी। इन्वेंट्री इधर बच्चों परचेजेज आती हैं, ओपनिंग आ जाएगा इधर और इधर क्लोजिंग आएगा और इधर बच्चों परचेजेज आती हैं, सही है, आनियाँ इधर और जानियाँ इधर बच्चों, इधर इशुएंस आता है, तो ये इसका जवाब है जी। जी कहता what is general and which journal entry is use when goods purchase are return to supplier. तो बच्चों देखो बड़ी सिंपल सी बात है, परपेचुअल के अंदर क्या होगा जी, चीज़ें वापस कर दी ना अपने सप्लायर को, तो अब आपका पेएबल डेबिट हो जाएगा, लाइबिलिटी कम हुई और इन्वेंट्री क्रेडिट, और इधर सेम, लेकिन इधर बच्चों कैश या इन्वेंट्री, पेएबल या कैश डेबिट, पेएबल या कैश, ये सेम है। परपेचुअल में इन्वेंट्री जानिया इन्वेंट्री क्रेडिट, जानिया क्रेडिट, और इधर परचेजेस का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। कहता which of the following is सही, journal entry for charity free sample और drawing shall be recorded in the books with the cost amount. 100% आपको बताया भी था लेक्चर के दौरान। कहता charity free sample and drawing should be recorded with sale amount, नहीं ये गलत है बच्चों, हमेशा कॉस्ट पे, ये इशुएंस है, इशुएंस हमेशा कॉस्ट पे होगी, चाहे जिस मर्जी शक्ल में हो, सेल की शक्ल में हो, ड्राइंग की शक्ल में हो, चीज़ें ख़राब हो गई हैं वो हो, चैरिटी हो, मार्केटिंग हो, जो भी हो बच्चों, हमेशा कॉस्ट पे होगा। उम्मीद है मेरी बातें समझ गए हैं बच्चों, ठीक है जी, अ, अल्लाह हाफिज़।